दोस्तों, हम भारतीय आपस में चाहे कितना भी कुत्ते बिल्लियों की तरह क्यों न लड़ें, लेकिन जब बात देश की आन बान और शान की आती है तो हम सब एकजुट होकर किसी की भी हवा टाइट कर सकते हैं। और राजा महाराजाओं के अंदर तो भैया देशभक्ति कूट कूट कर भरी होती है। तभी तो जब Rolls Royce company में भारतीय राजा का अपमान हुआ तो उन्होंने दुनिया की सबसे महंगी कार कंपनी Rolls Royce को खून के आंसू रोने पर मजबूर कर दिया और ऐसा बदला लिया कि उसे सुनकर आपको अपने भारतीय होने पर गर्व महसूस होगा। अब ये वाक्य भले ही सालों पुराना है, लेकिन आज भी इसके बारे में सुनकर हर भारतीय अपने आप के ऊपर गर्व जरूर महसूस करता है, क्योंकि भारत में एक ऐसा समय हुआ करता था जब यहाँ के राजा महाराजाओं को शान और शौकत के सामने अंग्रेज किसी भिखारी से कम नहीं लगते थे। फिर चाहे बात हीरे जवाहरात की हो या फिर महंगी महंगी गाड़ियों की, भारत के राजा महाराजा अपनी बेशुमार दौलत की नुमाइश करने में कोई कसर नहीं छोड़ते थे। और ठीक ऐसे ही एक राजा थे महाराजा जय सिंह प्रभाकर। दोस्तों, जिस घटना के बारे में हम आपको बताने वाले हैं वो आज से करीब सौ साल पुरानी है, जब ब्रिटेन दुनिया के नक्शे पर कब्जा जमा कर बैठे थे और ब्रिटेन को लगता था कि उनके आगे किसी की औकात ही नहीं है। तभी ब्रिटेन की मशहूर कार निर्माता कंपनी Rolls Royce का रुतबा और उसकी शान भी ब्रिटेन की तरह ही बहुत ही उच्च मुकाम पर थी और वाकई में ही उस समय Rolls Royce को टक्कर देने वाली कोई भी कंपनी नहीं थी। ऐसे में जब साल उन्नीस सौ बीस के दौरान अलवर के महाराजा जय सिंह प्रभाकर इंग्लैंड में शांतिपूर्वक वक्त बिताने गए, तभी एक दिन जब महाराजा जय सिंह प्रभाकर बिल्कुल नॉर्मल कपड़े पहनकर अपने होटल रूम से टहलने के लिए बाहर निकले, बिना शाही ठाट बाट के अंग्रेजी लिबास में साधारण आदमी की तरह जब महाराजा जय सिंह इंग्लैंड की सड़कों पर घूम रहे थे, तभी उन्हें Rolls Royce car company का शोरूम दिखाई दिया। अब शोरूम को देखकर महाराजा को लगा कि चलो अंदर चलकर देखा जाए कि क्या पता कोई गाड़ी पसंद आ जाए। अब दोस्तों, हम भी तो जब कोई मनपसंद चीज देखते हैं तो भले ही उसे खरीदने के लिए जेब में फूटी कौड़ी ना हो, लेकिन अंदर जाकर उसका दीदार करना नहीं भूलते। और यहाँ तो बात राजा की थी जिसके पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, इसीलिए महाराजा ऐसे ही अपने कदमों को आगे बढ़ाते हुए Rolls Royce के शोरूम के अंदर घुस जाते हैं और फिर वहाँ मौजूद गाड़ियों के फीचर्स और बाकी क्वालिटीज़ के बारे में जानने के लिए सेल्समैन से बात करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अब सेल्समैन तो ठहरा उस वक्त का अंग्रेज जिसके दिमाग में बस एक ही चीज़ चलती थी कि मैं दुनिया के सबसे शक्तिशाली देश का नागरिक हूँ और जहाँ मैं काम करता हूँ वहाँ की गाड़ियाँ दुनिया की सबसे मशहूर और कीमती गाड़ी होती है। जब सेल्समैन ने महाराज जय सिंह को देखा तो उसे लगा कि ये कोई साधारण व्यक्ति है जो टाइम पास के लिए शोरूम के अंदर घुस गया। इसीलिए सेल्समैन ने गुस्से में महाराजा जय सिंह की तरफ देखा और उन्हें भला बुरा कहने लगा, जिसके बाद सेल्समैन ने महाराजा जय सिंह को शोरूम से निकाल दिया। अब अगर महाराजा चाहते तो एक ही बार में सेल्समैन की खटिया खड़ी कर सकते थे, सिर्फ उन्हें अपनी असली पहचान बताने की देर थी और फिर तो शोरूम का मैनेजर खुद सेल्समैन को नौकरी से निकाल देता। लेकिन राजा ने ऐसा नहीं किया, क्योंकि अगर वो ऐसा करता तो भला रोल्स रॉयस को सबक कैसे सिखाते, और अगर रोल्स रॉयस को सबक नहीं सिखाते तो इतना बड़ा कांड कैसे होता। इसीलिए महाराजा जय सिंह चुपचाप वहां से निकल गए। लेकिन उनके अंदर का गुस्सा बिल्कुल भी शांत नहीं हुआ। वो गुस्से में बार बार यही सोच रहे थे कि ये लोग अपने आप को आखिर समझते क्या हैं, क्या इन्हें आम इंसान की कद्र नहीं? जब ये मेरे जैसे राजा महाराजाओं के साथ इस तरह का सलूक कर सकते हैं तो असल में अगर कोई साधारण आदमी इनके यहाँ कार खरीदने जाता होगा तो ये उसका क्या हाल करते होंगे। इन्हीं सब बातों को सोचकर राजा ने ये तय कर लिया कि अब तो इन अंग्रेजों को उनकी औकात याद दिलानी पड़ेगी। इन सारी बातों को सोचते हुए महाराजा जय सिंह ने तुरंत अपने नौकरों को बोला कि जाओ और तुरंत रोल्स रॉयस के शोरूम को इस बात की सूचना दो कि अलवर के महाराजा सिंह शोरूम में आ रहे हैं। अब जाहिर सी बात है कि अलवर के इतने बड़े महाराजा के आने की खबर सुनकर रोल्स रॉयस के शोरूम में अफरा तफरी मच गई। हर कोई महाराजा जय सिंह की आओ भगत करने की तैयारी में लग गया। शोरूम के अंदर तो सजावट थी ही, बल्कि महाराज के आने के लिए बाहर भी रेड कारपेट बिछा दिया गया और दिए हुए समय के अनुसार महाराजा जय सिंह अपनी शाही शान शौकत और लिबास धारण करके रोल्स रॉयस के शोरूम में पहुंचे और शोरूम में काम करने वाले हर एक वर्कर उनके सामने सम्मान से सर झुकाए खड़े थे। जिसने कुछ ही समय पहले महाराज को धक्के देकर शोरूम से बाहर निकाला था वो भी शामिल था और अब तो उनके सामने सिर झुकाकर खड़ा हुआ है। लेकिन महाराज ने उस बात का जिक्र ना करते हुए बस शोरूम में मौजूद गाड़ियों के बारे में पूछताछ की। उस वक्त शोरूम में सिर्फ छह कारें मौजूद थीं और राजा जय सिंह ने उसी वक्त सभी की सभी गाड़ियों को खरीद लिया और उसी वक्त गाड़ियों की कीमत नगद और जेवरात के रूप में चुकाई। महाराजा जय सिंह ने न केवल गाड़ियों की कीमत दी बल्कि इन गाड़ियों को भारत में डिलीवर करने का पैसा भी दिया। फिर वो तुरंत अपने देश वापस आ गए और उनके पहुंचने के कुछ ही दिनों बाद रोल्स रॉयस की गाड़ियां भी भारत पहुंच गई। आपको बता दें कि उस समय रोल्स रॉयस की गाड़ियां चलाना बहुत बड़ी बात होती थी और भारत में तो एक शाही पहचान थी, लेकिन इस गाड़ी की खूबसूरती और शान और शौकत को देखकर जय सिंह का मन नहीं पिघलने वाला था। उनके मन में तो अभी भी अपनी बेइज्जती का गुस्सा भरा हुआ था। इसीलिए सबसे पहले उन्होंने अपने मुलाजिमों को बुलाया और उनसे कहा कि शहर में बहुत कचरा हो रहा है, जिन्हें साफ करने के लिए अब इन नई रोल्स रॉयस गाड़ियों का इस्तेमाल किया जाए। महाराजा की बात सुनकर सभी मुलाजिम दंग रह गए। भला कोई शख्स इतनी महंगी गाड़ियों को कचरा साफ करने के लिए कैसे दे सकता है? लेकिन महाराज का हुक्म था तो मानना तो पड़ेगा ही। इसीलिए किसी ने भी बिना कुछ बोले अगले ही दिन से उन शानदार रोल्स रॉयस गाड़ियों में कचरा उठाना शुरू कर दिया। सभी छह की छह गाड़ियां कचरा उठाने के काम में ली जा रही थी।
जब रोल्स रॉयस गाड़ियों के आगे और पीछे झाड़ू बांधकर शहर की सड़कों पर उतारा गया तो ये खबर जंगल में आग की तरह तेजी से फैल गई और फिर कुछ ही समय में पूरी दुनिया को ये बात पता चल गई कि कैसे भारत के अलवर राज्य में दुनिया की सबसे शानदार गाड़ियों से कचरा साफ किया जा रहा है और कोई भी इस खबर को हजम नहीं कर पा रहा था। तभी तो दुनिया भर में इस खबर के फैलने के बाद रोल्स रॉयस की मार्केट वैल्यू एक ही झटके में नीचे आ गई, क्योंकि अब तक ब्रिटेन में या फिर कह लीजिए कि पूरी दुनिया में जिस रोल्स रॉयस गाड़ी को खरीदना लोग शान समझते हैं वो कूड़ा उठाने वाली गाड़ी के रूप में इस्तेमाल हो रही थी। तो भला लोग क्यों अपनी पूरी जमा पूंजी खर्च करेंगे इस गाड़ी को खरीदने में, जिसकी वजह से कंपनी की सेल्स बहुत बुरी तरह तेजी से नीचे गिर रही थी। और इन सारी चीज़ों से रोल्स रॉयस को मार्केट में बहुत बड़ा झटका लगा और फिर थक हार कर कंपनी ने महाराजा जय सिंह को एक पत्र लिखकर अपने सेल्समैन द्वारा की गई गलती की माफ़ी मांगी और उन्हें छह और रोल्स रॉयस गाड़ियां मुफ्त में देने की बात कही। बस कंपनी सिर्फ इतना चाहती थी कि अब इन लग्जरी गाड़ियों में कचरा ना उठाया जाए, वरना कंपनी डूब जाएगी। इस पत्र को पढ़कर महाराजा जय सिंह को बड़ी खुशी हुई और उन्होंने रोल्स रॉयस के माफीनामे को मान लिया और तुरंत ये आदेश दे दिया कि रोल्स रॉयस गाड़ियों से अब कचरा ना उठाया जाए। दोस्तों, देखा आपने असल मायनों में बदला लेना किसे कहते हैं, जहां सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी और उनका नाम इतिहास के पन्नों में हमेशा हमेशा के लिए दर्ज हो गया। ऐसा करके महाराजा जय सिंह ने ये बात भी साबित कर दी कि इंसान कुछ भी कर ले लेकिन किसी भारतीय से पंगा ना ले, वरना अगर हमारा दिमाग खराब हुआ ना तो पूरी दुनिया में तहलका मच जाएगा, जिसका उदाहरण आप देख ही चुके हैं। अब आपका महाराजा जय सिंह के इस बदला लेने के अंदाज के बारे में क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए हमारी video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।